आपरेशन गंगा के तहत संकटग्रस्त युक्रेन से अब तक 11,000 से अधिक भारतीय नागरिकों को निकाल लिया गया है। ये अभियान लगातार जारी है। वायुसेना के तीन सी सत्रह विमान युक्रेन के पड़ोसी देशों रोमानिया, पोलैंड और स्लोवाकिया से छह सौ उनतीस भारतीय विद्यार्थियों को लेकर आज तड़के दिल्ली के निकट हिंडन वायुसेना केंद्र पहुँचे। रक्षा राज्य मंत्री अजय भट्ट ने युक्रेन से सुरक्षित निकाले गए विद्यार्थियों की अगुवानी की। श्री भट्ट ने कहा कि युवा और साहसी विद्यार्थियों के चेहरों पर खुशी और राहत देखकर उन्हें प्रसन्नता हुई है। आज सवेरे एक ट्वीट में विदेश राज्य मंत्री वी मुरलीधरन ने आपरेशन गंगा के लिए लगातार समर्थन देने के लिए भारतीय मिशन, विदेशी सरकार और स्वयंसेवकों को धन्यवाद दिया। इससे पहले कल विदेश मंत्रालय ने बताया कि अब तक बीस हजार से अधिक भारतीयों ने युक्रेन की सीमा छोड़ दी है। विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बागची ने बताया कि पिछले 24 घंटों में 18 उड़ानों से लगभग 4000 भारतीय स्वदेश लौटे हैं। उन्होंने ये भी बताया कि अब तक यूक्रेन के पड़ोसी देशों से कुल 48 उड़ानें भारत लौटी हैं। श्री बागची ने विश्वास दिलाया कि यूक्रेन से हर भारतीय को सुरक्षित निकाले जाने तक ये अभियान जारी रहेगा। सुरक्षित वापसी अभियान के बारे में जानकारी देते हुए श्री बागची ने बताया कि यूक्रेन के पूर्वी हिस्से, विशेषकर खार्किव और पिशोचिन से भारतीयों की वापसी पर सबसे अधिक ध्यान दिया जा रहा है। उन्होंने ये भी बताया कि यूक्रेन में भारतीय दूतावास ने वहाँ कुछ बसों का इंतजाम किया है। खार्किव में 300, पिशोचिन में 900 और सुमी में 700 भारतीय फंसे हुए हैं। इस बीच यूक्रेन स्थित जपोरिजिया परमाणु संयंत्र पर हमले के बाद रूस ने उसे अपने नियंत्रण में ले लिया है। यूक्रेन के अधिकारियों के अनुसार यूरोप के इस सबसे बड़े परमाणु संयंत्र में हमले के बाद आग लग गई। हालाँकि अब यह सुरक्षित है और विकिरण का स्तर भी सामान्य बताया जा रहा है।